नमस्कार दोस्तों नमस्कार दोस्तों, मैं vinay sinh आपका स्वागत करता हूं अपने YouTube channel money matters में। इस वीडियो में आज आपको बताऊंगा कि किस तरीके से cancelled cheque आपके लिए इंपॉर्टेंट है, cancelled cheque होता क्या है और cancelled cheque का यूज किस जगह पे होता है। तो सबसे पहले तो इस वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सभी दोस्तों से निवेदन है कि अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आ रहे हैं तो प्लीज इसको लाइक शेयर करना ना भूले, और अगर अभी तक आपने मेरा चैनल ये subscribe नहीं किया है तो प्लीज इस चैनल को subscribe कर लीजिए, और ताकि इसी तरीके से और इन्फॉर्मेशन आपको मिलती रहे टाइम टू टाइम। ठीक है, तो शुरू करते हैं, अपने सब्जेक्ट पे आते हैं cancelled cheque के ऊपर। cancelled cheque एक्चुअली एक नॉर्मल cheque ही होती है, उसमें कोई भी स्पेशल कुछ नहीं होता है कि नहीं cancelled cheque के नाम पे कुछ स्पेशल मिले आपको। जो cheque आप नॉर्मली यूज करते हो उसी cheque के ऊपर अगर आप दो तिरछी लकीर खींच के और उसके बाद उस पर कैंसिल लिख देते हैं तो वो cheque हो जाता है cancelled cheque. अब मैं आपको बताता हूँ ये cancelled cheque का जरूरत क्या होती है। आपने देखा होगा कई कंपनियां होती हैं जो अपने क्लाइंट्स से cancelled cheque मांगती है और कई प्राइवेट कंपनी है जो अपने एम्प्लॉयज से भी cancelled cheque मांगती है। cancelled cheque का एक्चुअली काम क्या है और cancelled cheque को आपको देना चाहिए किसी को भी कि नहीं देना चाहिए, इसके बारे में आपको विस्तृत जानकारी मिलेगी इस वीडियो में। तो cancelled cheque एक्चुअली आप लोगों को पता होना चाहिए कि आप किसी को अगर cancelled cheque दे रहे हैं तो आप उसको अपने bank की पूरी इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। मतलब cancelled cheque में अगर मेनली आप बात करें तो cancelled cheque में पांच चीजें होती है। नंबर एक होता है आपके bank का नाम, नंबर दूसरा होता है आपका नाम, क्योंकि आपका नाम भी उस जगह पे मेंशन होता है उस cheque के ऊपर। नंबर तीसरा होता है आपके bank का आईएफएससी कोड, और नंबर चौथी जो चीज है वो है माइकर नंबर। तो ये कुछ पांच जरूरी चीजें होती हैं जो कि आपके cancelled cheque के ऊपर जो आप दे रहे हैं किसी को उसके ऊपर मेंशन होती है। यानी कि अगर आप किसी को अपनी cheque दे रहे हैं तो आपको ये समझ लेना चाहिए कि आप उसको अपनी बैंकिंग इंफॉर्मेशन दे रहे हैं। पर एक्चुअली अब, अब बात आती है कि क्या cancelled cheque देने से आपको कोई नुकसान है या कुछ इस तरीके से आपके साथ मिसहैपनिंग हो सकती है। तो आपको बताता हूँ, फ्रॉड करने वालों की कोई कमी नहीं है। मार्केट में बहुत से लोग बैठे हुए हैं जो सिर्फ आपकी थोड़ी सी उनको इन्फॉर्मेशन चाहिए आपके साथ फ्रॉड करने के लिए तैयार है। आपने देखा भी होगा कि कई आपको कॉल करके बोलते हैं आपका bank अकाउंट नंबर क्या है, किस ब्रांच में आपका bank है, या फिर ऐसे लोगों के पास अगर आपकी ये जानकारी जाती है तो वो आपके कॉल अगर उनके पास किसी तरीके से मोबाइल नंबर ही पहुंच गया या bank के किसी कर्मचारी ने या फिर आप जिसको आपने अपना ये cancelled cheque प्रोवाइड किया है उसने यही जानकारी अगर किसी फ्रॉड कम करने वाले लोगों को आपकी दे दी तो आपको कॉल करके आपके साथ में फ्रॉड कर सकता है। तो इस फ्रॉड से आपको पता होना चाहिए कि आपको बचना है, किसी भी तरीके से कोई भी जानकारी आपको नहीं देनी है। अब आपको बताया जाता है कि एक्चुअली ये आपका जो है cancelled cheque का यूज क्या क्या होता है। cancelled cheque जब भी आप किसी को देते हैं तो उसमें आपका जो इंफॉर्मेशन है वो कोई भी फर्म जो मांगता है वो सिर्फ ये वेरीफाई करने के लिए मांगता है कि आपका अकाउंट किसी ब्रांच में है और आप पैसे होल्ड कर सक कर रहे हैं। इसीलिए अभी इसमें कहाँ कहाँ पे आपकी जरूरत पड़ती है, जैसे कि डीमेट अकाउंट खोलने के लिए आप अगर जो डीमेट अकाउंट जब खोलने जाते हैं तो उस डीमेट अकाउंट के लिए आपसे कोई भी जो, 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 जो भी आपका ब्रोकरेज हाउस होता है वो एक cancelled cheque की मांग करता है।
और वो cancelled cheque एक तरीके से आपको उस ब्रोकरेज हाउस को कंफर्म करता है कि इस इंडिविजुअल के पास अकाउंट है और ये फ्यूचर में आपका डीमैट अकाउंट में जो भी लेन देन होगा वो उस अकाउंट से करेगा, तो इसलिए वो लेते हैं। दूसरा होता है कि अगर आप किसी bank की केवाईसी करवाने जाते हैं, अगर bank की केवाईसी अगर करवाने किसी नए अकाउंट में, अगर नया आपने अकाउंट खोला है तो उसमें अगर आप cancelled cheque दे देते हैं तो वो एज ए केवाईसी उसको कंसीडर कर लेते हैं और वो आपके उसी जो पिछला bank है उसी से ही वो आजकल सेंट्रलाइज हो गया है। आपकी, आपकी ई केवाईसी के थ्रू आपका केवाईसी का पूरा डाटा फैच कर लेते हैं और आपकी केवाईसी का काम हो जाता है। नंबर तीसरा होता है बीमा के लिए। बीमा जब आप लेने जाते हैं तो वहां पे भी आपसे cancelled cheque वो मांगते हैं। cancelled cheque में उनका मांगने का एक यही होता है कि ठीक है आपके पास एक अकाउंट है और आप इस अकाउंट से हमें पे करेंगे या फिर आप ईएमआई उसमें कर सकते हैं। इसी तरीके से जब आप लोन लेने जाते हैं तो लोन लेने में जो भी आपको ब्रांच लोन दे रही है वो भी आपसे cancelled cheque की डिमांड करती है और उसका भी मेन उद्देश्य यही होता है कि आपके पास अकाउंट है और आप जब उसको cancelled cheque प्रोवाइड कर देते हैं तो उसके वो एक राइट उसके पास हो जाता है कि ठीक है आपके अकाउंट से अगर आप उसको परमिट करते हैं तो उस अकाउंट की डिटेल्स को सेव करके अपने सिस्टम में डाल लेता है और फ्यूचर में जब भी जरूरत होती है आपके ऑथराइजेशन से वो उससे ट्रांजेक्शन कर सकता है। इसी तरीके से अगर ईएमआई भरने के लिए तो ईएमआई का तो मैंने आपको बता दिया। mutual fund जब आप खरीदते हैं, mutual fund की परचेजिंग के लिए भी आपको एक cancelled cheque देनी पड़ती है। जो भी आपका जहां से भी आप mutual fund ले रहे हैं, जैसे कार्वी हो गया या कैम्स हो गया, कंप्यूटर एज मैनेजमेंट सिस्टम, ये सारे लोग आपसे cancelled cheque की डिमांड करते हैं तो आप उधर दे दीजिए, कोई समस्या नहीं है। अब होता है कि अगर आपको ईपीएफ है, आपके पास, जैसे आपके पास ईपीएफ का एक अकाउंट है तो उस अकाउंट में अगर आपने आपको उससे पैसा निकालना है तो आप उसमें भी आपको एक cancelled cheque की जरूरत पड़ती है और वो लोग भी आपसे cancelled cheque मांगते हैं तो आपको देने में कोई हर्ज नहीं है, वहां से आप कैंसिल उस cheque, उस cheque के थ्रू आप पैसा निकाल सकते हैं। तो अभी मैं आपके कुछ क्वेश्चन आ जाते हैं कि cancelled cheque जो है वो कैसे इशू किया जाता है। तो cancelled cheque इशू करने के लिए मैं आपको बताता हूँ, कोई बड़ा बात नहीं है। आप सिर्फ एक नॉर्मल cheque के ऊपर दो लाइन खींचिए, उसके बीच में कैंसिल लिख दीजिए और वो आपकी cheque हो गई कैंसिल। और उसका यूज किसी भी तरीके से आप नहीं कहता है क्या इस cancelled cheque का यूज जो है आप किसी को पैसा निकालने के लिए कर सकते हैं? बिल्कुल नहीं। आपको बिल्कुल फ्री होके कोई भी टेंशन नहीं है इसमें। आप किसी भी cancelled cheque का यूज किसी भी तरीके के पैसे के ट्रांजेक्शन में नहीं कर सकते हैं। आपने उसको कैंसिल कर दिया, it means वो ट्रांजेक्शन के लिए बिल्कुल इनवैलिड हो गई है। अब आता है कि cancelled cheque अगर क्या बोलते हैं हम अगर किसी को दे रहे हैं तो क्या कोई रिस्क का काम है? बिल्कुल इसके आपकी रिस्क तो है। रिस्क तो ये है कि आप जिसको भी दे रहे हैं उसको अपनी पूरी बैंकिंग डिटेल्स दे रहे हैं। इवन आपका अकाउंट किसमें है, उसका ब्रांच का नाम, माइक्रो नंबर, आईएफएससी कोड, आपका bank अकाउंट नंबर, सारी इन्फॉर्मेशन आप उसको दे रहे हैं। तो ये आप कंसील कर, कर मतलब वनरेबल इन्फॉर्मेशन है वो आप उसको दे रहे हैं, तो इसलिए ये थोड़ा तो रिस्क है, पर वो नहीं है कि जितना है कि। और ये होता है कि अगर आपने किसी को अब आ जाती है कि गलती से cancelled cheque की जगह आपने किसी को cheque कर दिया, cheque दे दिया तो क्या है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप एक नॉर्मल सी अगर नेट बैंकिंग का यूज करते हैं तो नेट बैंकिंग के थ्रू आप जाइए अपनी उस पर साइट पे, और साइट के ऊपर में आपको मिल जाएगा लिखा हुआ कि स्टॉप cheque जो भी पेमेंट है उसको स्टॉप करने के लिए, उसको स्टॉप कर सकते हैं। और आपका जो भी अगर आपने गलती से कोई cheque इशू कर दिया है विदाउट कैंसिल किए हुए, आपके पास इन्फॉर्मेशन नहीं थी, तो उस cheque को आप स्टॉप कर सकते हैं, आपका cheque पेमेंट वहीं बंद हो जाता है। अब लास्ट आपको मैं बता देता हूं, ये सबसे इंपॉर्टेंट चीज है कि अगर आपसे कोई पूछ लेता है कि आपकी cancelled cheque कहां कहां यूज होती है, तो सीधी सी बात है, आपकी cancelled cheque का यूज डीमेट अकाउंट खोलने में, लोन सैंक्शन करवाने में, म्यूचुअल फंड्स के लिए, इसी तरीके से और भी जो केवाई, bank KYC इत्यादि के लिए होता है। तो ये नॉर्मल सी बात थी, एक बेसिक इन्फॉर्मेशन थी जो cancelled cheque के बारे में आपको पता होना चाहिए। आशा करता हूं आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो आप प्लीज इसको लाइक शेयर करना ना भूलें। और इसी नोट के साथ अपने वीडियो को करूंगा मैं wind up. Thanks for watching this video.